उधर जयपुर नगर निगम ग्रेटर में मेयर पद का इलेक्शन अब दिलचस्प हो गया है, क्योंकि कल जिन चार उम्मीदवारों ने नॉमिनेशन भरे थे उनमें से दो के नॉमिनेशन निरस्त हो गए हैं। ऐसे में भाजपा के रश्मि सैनी और कांग्रेस की हेमा सिंघानिया के बीच में ही सीधी वन टू वन टक्कर होगी। इस स्थिति को देखते हुए कांग्रेस भी अपने सभी पार्षदों की बाड़ेबंदी करेगी। पार्षदों को कांग्रेस मुख्यालय बुलाया गया है, जहां से उन्हें बस में मुहाना सांगानेर स्थित मैजेस्टिक रिजॉर्ट ले जाया गया है। मेयर पद पर चुनाव लड़ने के लिए कल कांग्रेस के तीन और भाजपा के एक पार्षद ने नामांकन भरा था। इसमें से आज कांग्रेस की वार्ड 130 पार्षद रजुला सिंह और वार्ड 32 के पार्षद नसरीन बानो का नामांकन पत्र रिटर्निंग अधिकारी शंकरलाल सैनी ने खारिज कर दिया है। रजुला सिंह को एक शपथ पत्र देना था, वो समय पर नहीं दे सकी, जबकि नसरीन बानो अपने आवेदन पत्र के साथ जमानत राशि पंद्रह हजार रुपए की रसीद नहीं जमा करवा सकी थी और इसी के चलते इन दोनों के ही नामांकन पत्रों को आज खारिज कर दिया गया है।